हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज हम देखेंगे BSEB Patna द्वारा आयोजित परीक्षा 2019 से कुछ प्रश्न जो डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन में पूछे गए थे। विषय है शिक्षा के परिप्रेक्ष्य टू, कोड है S one, prospective of education two. तो इसमें कुल सत्रह प्रश्न हैं और समय तीन घंटे मिलते हैं। पूर्णांक जो है वो सत्तर है। परीक्षार्थियों के लिए निर्देश। पॉइंट नंबर वन, परीक्षार्थी यथासंभव अपने शब्दों में ही उत्तर दें। पॉइंट टू, यह प्रश्न पत्र दो खंडों में है, खंड अ एवं खंड ब। पॉइंट नंबर थ्री, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं। पॉइंट नंबर फोर, खंड अ में बारह लघु उत्तरीय प्रश्न है, प्रत्येक के लिए पाँच अंक निर्धारित हैं, जिनमें से किसी आठ प्रश्नों का उत्तर देना अनिवार्य है। लगभग पचहत्तर से सौ शब्दों में उत्तर दीजिए। पॉइंट नंबर फाइव, खंड ब में पाँच दीर्घ उत्तरीय प्रश्न हैं, प्रत्येक के लिए दस अंक निर्धारित हैं, जिनमें से किसी तीन प्रश्नों का उत्तर देना अनिवार्य है। लगभग 200 से 250 शब्दों में उत्तर दीजिए। पॉइंट नंबर सिक्स, किसी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का प्रयोग पूर्णतया वर्जित है। चलिए शुरू करते हैं। खंड अ, लघु उत्तरीय प्रश्न का उत्तर लगभग 75 से 100 शब्दों में दें। इस खंड में 12 प्रश्न दिए गए हैं। परीक्षार्थी किन्हीं आठ प्रश्नों का उत्तर दें। सभी प्रश्नों के मान बराबर हैं। क्वेश्चन नंबर एक, प्रतिरोध के मूल कारकों की चर्चा करें। प्रश्न दो, विद्यालय में समावेशी वातावरण के निर्माण के लिए आप क्या करेंगे? प्रश्न तीन, समाज में व्याप्त असमानता और वंचना ने शिक्षा के समान अवसरों को प्रभावित किया है, कैसे? प्रश्न चार, लोकतांत्रिक शिक्षक से आप क्या समझते हैं? प्रश्न पाँच, लोकतांत्रिक मूल्यों के संरक्षण में शिक्षा के सार्वभौमिकरण की भूमिका का उल्लेख करें। प्रश्न छः, बच्चों के अधिकार की रक्षा के संदर्भ में शिक्षा के अधिकार अधिनियम 2009 के प्रावधानों को स्पष्ट करें। प्रश्न सात, सामाजिक परिवर्तन में शिक्षक की भूमिका का विश्लेषण करें। प्रश्न आठ, गांवों के विकास में शिक्षा के योगदान का उल्लेख करें। प्रश्न नौ, शिक्षा की गुणवत्ता में बाधक तत्वों की संक्षिप्त विवेचना करें।
प्रश्न दस, एक शिक्षक को पाठ्यचर्या की समझ का होना जरूरी है, कैसे? प्रश्न ग्यारह, बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र का अर्थ स्पष्ट करें। प्रश्न बारह, पाठ्यचर्या के क्षेत्रों का उल्लेख करें। आइए अब देखते हैं खंड ब। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का उत्तर 200 से 250 शब्दों में दें। इस खंड में पांच प्रश्न दिए गए हैं। परीक्षार्थी किन्हीं तीन प्रश्नों का उत्तर दें। सभी प्रश्नों के मान बराबर हैं। प्रश्न तेरह, सामाजिक न्याय के लक्ष्यों को प्राप्त करने में शिक्षा की भूमिका का सोदाहरण विवेचना करें। प्रश्न चौदह, शिक्षा के अधिकार के सफलतापूर्वक क्रियान्वित होने में सामाजिक आर्थिक संरचना किस प्रकार बाधक है? एक कुशल शिक्षक के रूप में आप उसका निदान कैसे करेंगे? प्रश्न पंद्रह, शिक्षा में गुणवत्ता सुनिश्चित करने हेतु विभिन्न स्तरों पर किए जा रहे प्रयासों का वर्णन करें। प्रश्न सोलह, ग्रामीण शिक्षा की पाठ्यचर्या की विशेषता क्या है और इसके शिक्षण शास्त्र की विवेचना करें। प्रश्न सत्रह, किन्हीं दो पर टिप्पणी लिखें। क, समता और समानता, ख, प्रखंड संसाधन केंद्र बीआरसी, ग, विद्यालय स्तरीय पाठ्यचर्या का औचित्य। इसी के साथ यह प्रश्न पत्र समाप्त होता है और हमारा वीडियो भी। धन्यवाद।